काफ़ी बार मेरे पास कॉल आती है और पूछते हैं कि मेरी गर्लफ्रेंड की उम्र अभी 18 प्लस होने वाली है और उसके घर वाले उसकी शादी कहीं और कर रहे हैं तो क्या मैं उससे शादी कर सकता हूँ? और एक सवाल लड़कों का ये भी रहता है कि मेरी उम्र अभी 21 साल होने वाली है और लड़की की उम्र 18 प्लस है तो क्या मुझसे court marriage कर सकता हूँ या नहीं? जानेंगे आज की इस वीडियो में। अगर आपको court marriage या लिव इन से संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे दिए नंबरों पर फ़ोन कर कर या व्हाट्सएप मैसेज के द्वारा बात कर कर जानकारी ले सकते हो। वीडियो को देखने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और जो साइड में आपको बेल आइकॉन दिखाई दे रहा है उसको भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी न्यू न्यू वीडियोज़ मिलते रहें। सबसे पहले अगर बात करें court marriage करने के लिए उम्र की तो लड़के की उम्र 21 प्लस होनी चाहिए और लड़की की उम्र 18 प्लस होनी चाहिए। मैं काफ़ी कपल को समझाता भी हूँ कि अभी आप उम्र पूरी होने का इंतज़ार कर लो, पर वो इंतज़ार करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होते। तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप दोनों की उम्र जो मैंने ऊपर बताई है, यानी कि लड़के की उम्र 21 प्लस होनी चाहिए और लड़की की उम्र 18 प्लस होनी चाहिए, अगर वो नहीं है तो शादी तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती। और आपने भी ध्यान रखना है, अगर आपने कम उम्र में court marriage करवाई या डॉक्यूमेंट्स के साथ छेड़छाड़ कर कर यानी उम्र वगैरह बढ़वाकर court marriage करवाई तो उस court marriage की कानून की नज़र में कोई मान्यता नहीं होगी। ऊपर से आपके ऊपर पर्चा भी हो सकता है। और इसमें सबसे ज़रूरी बात, इसमें अगर लड़की की उम्र 18 वर्ष से कम निकल गई तो आप पर पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा भी दर्ज हो जाएगा, जिसमें जमानत लेना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए आप शादी का तो मन में विचार ही ना लाएँ अगर आपकी उम्र कम है तो। अब बात करते हैं अगर लड़की की उम्र तो 18 प्लस है, यानी कि उसकी उम्र तो पूरी है और लड़के की उम्र कहीं 19 साल है, 20 साल है या 21 साल होने वाली है, तो आप दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रह सकते हो। उसके लिए आप डॉक्यूमेंट्स भी बनवा सकते हो और आप कहीं भी अपने पार्टनर के साथ रह सकते हो। इसमें कोई अपराध नहीं होगा, कोई कानूनी समस्या नहीं होगी आपके ऊपर। लेकिन आपने डॉक्यूमेंट्स के साथ छेड़छाड़ कर कर यानी कि उसमें उम्र को बढ़ाकर शादी नहीं करनी है, ये आपने खास तौर से ध्यान रखना है। अगर आपकी उम्र 19 साल है तो उसको 19 ही रहने दें, 21 ना बनाएं। अगर आप 21 करके शादी करते हो तो आपके ऊपर बहुत समस्या आएगी, तो इसलिए आपने ऐसा नहीं करना है। इससे अच्छा आप लिव इन में रहो, वो भी एक शादी के जैसा ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप एक दूसरे के साथ बिल्कुल साथ रह सकते हो। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, वो जो सबसे ख़ास बात है, वो ये है कि अगर लड़की की उम्र 18 साल से कम है तो उसको घर से लेकर कभी ना भागे।
मेरे पास काफ़ी फ़ोन आते हैं और बोलते हैं कि लड़की हमारे ऊपर दबाव दे रही है कि हमें घर से ले जाओ, हमारे से शादी करो, तो आपने उसके झांसे में नहीं आना है। अगर आपने उसको घर से लेकर आए तो आपके ऊपर मुकदमा होगा। और इसमें आप ये मत सोचो कि लड़की आपके पक्ष में बयान देगी, चाहे लड़की आपके पक्ष में बयान दे फिर भी आपके ऊपर समस्या उतनी ही बनी रहेगी जितनी होनी चाहिए थी, क्योंकि इसमें लड़की के दिए हुए बयान, अगर लड़की की उम्र 18 साल से कम है और आपके पक्ष में भी बयान देती है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है और आपके साथ आपके घर वालों को भी इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए आप अगर लड़की की उम्र 18 साल से कम है तो उसको कभी लेकर घर से ना भागे। अब एक समस्या ये भी काफ़ी कपल बताते हैं कि 18 साल से कम उम्र की लड़की की उसके घर वाले शादी कर रहे हैं तो इसका ज़रूर आपको समाधान मिलेगा, लेकिन आपको उसको लेकर नहीं भागना है।